हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी लोग? होप आप सभी बढ़िया होंगे, मैं भी बहुत बढ़िया हूँ। मेरा नाम है k_prince_khan और मेरे यूट्यूब चैनल k_prince_khan में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए आपका बिना टाइम वेस्ट के अपने टॉपिक की तरफ मूव करते हैं। So let's start our video. जैसा कि दोस्तों आपने मेरे वीडियो के थंबनेल में देखा था कि आज हम बात करने वाले हैं कि WhatsApp के hacking से रिलेटेड है। आखिर उसके पीछे का सच्चाई क्या है, WhatsApp हैक होता है कि नहीं होता है, कैसे होता है, कैसे hacking को उसको बंद किया जाता है, वो सारी चीज़ों को मैं क्लियर करूंगा इस वीडियो में। सबसे पहला पॉइंट दोस्तों कि WhatsApp हैक नहीं हो सकता। एक आम इंसान जो है, जिसको अगर थोड़ी बहुत hacking की नॉलेज भी है, थोड़ी बहुत क्या एक्स्ट्रा नॉलेज भी है ना, तो WhatsApp को हैक नहीं कर सकता है। एक छोटे मोटे हैकर के भी मान का नहीं है WhatsApp को हैक करना। और फैक्ट चीज मैं आपको बता देना चाहता हूं कि हम जो है ना, एक आम इंसान जो बहुत सारे वेब, बहुत सारे साइट होते हैं, बहुत सारे मेथड होते हैं, स्पाई के मेथड, उससे हम किसी फ़ोन को हैक कर लेते हैं। आसान है, किसी फ़ोन को कुछ मिनट के लिए लिए नहीं होता है। बहुत सारे लोग सुनने में आता है कि मेरे फ़ोन को लिया कुछ मिनट के लिए और हैक कर लिया। हाँ दोस्तों, ये होता है एक्चुअली। ये स्पाइंग बहुत सारे एप्लीकेशन होते हैं, सॉफ्टवेयर्स और बहुत सारे वेबसाइट होते हैं जिसके थ्रू हैक हो जाता है। उसमें क्या क्या एक्सेस कर सकता हो, कैमरा एक्सेस कर सकते हो, गैलरी एक्सेस कर सकते हो, रिकॉर्डिंग कर सकते हो बिना अगले को पता चले, आप उसका पूरा जो है कॉल रिकॉर्डिंग सुन सकते हो, मतलब बहुत सारी चीज़ें एक्सेस कर सकते हो, मैसेज एक्सेस कर सकते हो, लेकिन आप WhatsApp नहीं एक्सेस कर सकते। आज से कुछ साल पहले दोस्तों WhatsApp ने एक फीचर लॉन्च किया था जिसका नाम था WhatsApp वेब, जिसको यूज करके जो है ना आप जो फोन में WhatsApp यूज करते हैं, क्योंकि WhatsApp सबसे पहली बात तो जो कंप्यूटर होता है ना, कंप्यूटर या पीसी, उसमें WhatsApp नहीं चलता है, जो भी लैपटॉप वगैरह में होता है। तो उसमें यूज करने के लिए WhatsApp ने एक फीचर लॉन्च किया था जिसमें होता ये था ना कि आप एक बारकोड मिलता था, उसको स्कैन करके आप उसको जो है कंप्यूटर या पीसी में यूज कर सकते थे। तो उसमें क्या होता था ना कि सिर्फ जो आपका WhatsApp पे क्या चैटिंग है, यानी क्या क्या बात की है, वो सारा टू कॉपी चीज उसमें दिखा देगा, WhatsApp का स्टेटस दिखा देगा, आपका प्रोफाइल दिखा देगा। और दूसरी सबसे बड़ी बात है उसमें आप कॉलिंग जो करते हो वो चीज फीचर अवेलेबल नहीं है। अब उसी को जो है लोग hacking की तरह यूज करते हैं, उसी वक्त काम करेगा। जैसे कि मान लीजिए मेरे, मैंने अपना WhatsApp स्कैन किया हुआ है, मैंने मेरा WhatsApp मान लीजिए किसी ने हैक किया हुआ है, ठीक है ना, मिसाल के तौर पर मेरा ही WhatsApp और पीसी में अपना किया हुआ है, कंप्यूटर में किया हुआ है, तो वो उसी वक्त काम करेगा ना जब मैं WhatsApp, मेरा मोबाइल का इंटरनेट ऑन रहेगा और इंटरनेट ऑन होने के साथ साथ मेरा WhatsApp ऑन रहेगा, तभी अगला बंदा WhatsApp का जो है पीसी यानी कंप्यूटर में भी देख सकता है। चलिए मैं आपको स्टेप बताता हूं। सबसे पहले WhatsApp ओपन करना है, जैसे आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है। WhatsApp ओपन करने के बाद राइट साइड में यानी दाहिने साइड में कोने में ऊपर देखिएगा जो थ्री डॉट दिया हुआ है ना, उस जहां से आप सेटिंग में जाते हैं उस पर क्लिक करना आपको। वहां पे क्लिक करने के बाद आपको बहुत सारा ऑप्शन आ गया होगा। उसमें आप देखिए नीचे से देखिएगा एक जगह लिखा होगा लिंक डिवाइसेज, जो लिंक डिवाइसेज लिखा है ना उस पर आपको क्लिक करना है। उस पर क्लिक करें तो कुछ इस तरह का आपके सामने इंटरफेस आएगा। उसमें देखना है अगर आपको वहां पे कोई डिवाइस का नाम देता है, अगर कंप्यूटर का किसी पीसी का नाम देता है या किसी फोन का नाम देता है ना, तो समझ लो कि उस फोन में आपके WhatsApp को यूज किया जा रहा है।
इसी चीज़ को लोग hacking की तरह यूज करता था। आपका WhatsApp को लेगा लोग, किसी कैसे होता ये था ना कि बहुत सारे लोग आपका WhatsApp लेंगे, ठीक है ना, आपका फ़ोन लेंगे, कहेंगे भाई किसी काम से देना, ले करके और उसको अपने फ़ोन से स्कैन कर लेते थे। और स्कैन करने के बाद आप क्या WhatsApp पे बात कर रहे हो, क्या कर रहे हो, सारी एक्टिविटी देख लेते थे। तो ये होता था hacking की तरह लोग इसको यूज करता था। तो अगर आपके भी फ़ोन में वहाँ पे दिखा रहा है ना, नीचे दिखा रहा है कि किसी फ़ोन का नाम या किसी पीसी का नाम, तो आप समझ लो आपका जो वो फ़ोन है ना उसमें आपका WhatsApp यूज हो रहा है। अगर वहाँ पे किसी भी डिवाइस का नाम नहीं दिखा रहा है, जिस तरह आपके स्क्रीन पर दिखा रहा है, इस तरह का अगर आपको दिखा रहा है तो समझ लीजिए आपका WhatsApp हैक नहीं है कोई। अगर आपके में दिखा रहा है तो उस पर क्लिक करके, जैसे कि जो भी फ़ोन या कंप्यूटर का दिखा रहा है नाम ना, उस पर आप क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद नीचे रेड रेड कलर में दिखाएगा लॉग आउट, लॉग आउट पर क्लिक कर दोगे तो ऑटोमेटिक जो कंप्यूटर या जो भी फ़ोन में आपका WhatsApp हैक हुआ है या जो अगला बंदा देख रहा है वो ऑटोमेटिक वहाँ से बंद हो जाएगा। हाँ दोस्तों, सबसे बड़ी चीज़ है कि आपको ये बार बार सेटिंग चे, चेक करते रहना चाहिए, क्योंकि अगर किसी बंदे ने उस तरह कर लिया ना आपका फ़ोन WhatsApp को, तो आप क्या बात कर रहे हो, क्या क्या आपका WhatsApp पे हो रहा है, सारी चीज़ें वो देख सकता है। लेकिन खुशी की बात यह है ना कि पहले ये जो ट्रिक था ये एंड्रॉयड में काम करता था, यानी एंड्रॉयड फ़ोन में काम करता था। अब ये ट्रिक बंद हो गया, ये सिर्फ पीसी में काम करते हैं। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो समझ में आया होगा। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लें, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे आपको इन्फॉर्मेशनल चीज़ें मिलती रहती हैं। और फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।